प्रद दिन की तरह ले कर आएगे आज का राशी पर आधारित के जानते हैं आज का राशी पर आधारित के लिए 29 अक्तूबर 2021 शुक्रवार का राशी पर आधारित के जाने प्रद दिन की तरशक समवत उननीस सो तैना तालीस प्लब कार्टिक मास क्रिशन पक शाष्ट मीति थी है जो चौदव बचकर चार मिनित तक रहेगी तक पश्चात नभमी प्रारम हो जाएगी उश्यनक्षत राज 11 बचकर 31 मिनित तक रहेगा शुक्ष समय अभिजीत मुहूर 12 बचकर 42 मिनित से 12 बचकर 26 मिनित तक रहेगा इस समय कोई भी शुप कार्य प्रारम करे लाब मिलेगा अशुप समय रहुकाल 10 बचकर 41 मिनट से 12 बचकर 4 मिनट तक इस समय कोई भी शुप कार्य प्रारंब न करे सूर्य तुला राशी में विराजमान है चंद्रमा कर्क राशी में विराजमान रहेगे जानते हैं मेश राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज का दिन आपके लिए उलट पुलट जैसा हो सकता है कोई भी निरने आज विशेश सूजबूट से लेग बहतर होगा किसी नए कार्य का प्रारंब करने का इरादा हो तो दुपहर तीन बजे के बाद प्रारंब करे लाभ मिलेगा जानते हैं ब्रिशब राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज घरेलू कार्यों के पीछे दोर भाग वधन खर्चादिक करना पड़ सकता है निजी कार्यों में रुकावट आ सकती है सरकारी या गेर सरकारी कार्यों को भी हात में लेना पड़ सकता है जानते हैं मिथुन राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज आपके विरोधी पर आस्थ होंगे अपने द्वारा किये गई कार्यों से स्वयम संतोष नहीं हुगलोहे की वस्तुवे खरीदना आपके लिए हानिकारक सावित हो सकती है वस्त्रा आभुशन खरीद सकते हैं जानते हैं कर्क राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज कोई भी कार्य जल्दबाजी से करना हानिकारक साबित हो सकता है दोर भागवा खर्चे का दिन कहा जा सकता प्रोथ पर नियंत्रन रखे शिव जी की पूजा अर्चना में रुची रखे जानते हैं सिंग राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज के दिन आप किसी महापुरुष के दर्शन प्राप्त कर सकते हैं धार्मिक संस्थान में जाने का अफसर प्राप्त हो सकता है कोई खुशी का समाचार मिल सकता जिससे आप प्रफुलित हो जाएंगे जानते हैं कन्या राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज किसी के मामले में पढ़ना आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है खास्तोर से किसी महिला से विवाद करना आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है धार्मिक कारियों में रुची रखने से लाब होगा जानते हैं तुला राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज आपको लंबी यात्रा करना ठीक नहीं है घरेलू कारियों के पीछे धन खर्च हो सकता है वाहन खरीदना आपके लिए हानिकारक साबित होगा शिवजी की आराधना करे लाब मिलेगा जानते हैं व्रिष्टिक राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज का दिन ठीक नहीं है कोई भी कार्य का शुभारम करना चाहते हो सके तो ताल दे कहीं पसा हुआ धन साबधानी से निकलने का प्रयास करें अधिकारी वर्ग से विर्णा हानिकारक सावित हो सकता है जानते हैं धनू राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज व्यापारी वर्ग के लिए दिन महत्व पून का जा सकता है नौकरी पेसे वाले व्यक्तियों को अपने उच्च अधिकारी से सावधानी बनाये रखने की आवश्यक्ता है महिला वर के लिए दिन अनुकूल कहा जा सकता है जानते हैं मकर राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज सभी कार्य पूर्ण सावधानी से करने की आवश्यक्ता समझें किसी के वहकावे में कोई अनेतिक कार्य ना कर बैठे जो भविश्य के लिए दिक्कत पैदा हो जाए धन लाप का दिन का जा सकता है जानते हैं कुम राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज का दिन लाबदाय कहां जा सकता है आपके लिए किन्तु दोपहर के बाद आपके स्वास्थि में कुछ दिक्कत पैदा हो सकती है ध्यान देने की आवश्यक्ता बनाए रखे जानते हैं मीन राशी के जातकों का आज दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज क्रोथ पर नियंत्रन रखे अपने कारियों को मन लगा करे लाब मिलेगा काफी दिनों से सोचे हुए कारियों में सपलता मिलेगी रुके हुए कारियों में रुकावटी दूर होंगी जोतिश परामर्ष के लिए संपर्क करे रगुनात प्रसाद शास्त्री से 947-3655-00 पर रात्री 10 से 12 बजे तक निशूद